तो रवि फिल्म स्टाइल की फैमिली के लिए मेरे पास ऐसी दो गुड न्यूज़ है जिन्हें सुनकर आप लोगों को सच में मजा आ जाएगा। आप लोग भी मुझे शाबाशी दोगे ये सब कुछ बताने के लिए। देखो, हम सब लोग जानते हैं कि इसी साल यानी कि इसी महीने हम लोगों को एक फिल्म देखने के लिए मिली है animal. एंड animal फिल्म में ranbir kapoor किस तरीके से ANIMAL बन जाते हैं ये सब हम लोगों ने देखा है अपनी आंखों से। अपनी आंखों के ऊपर हम लोगों को विश्वास नहीं हो रहा कि कोई एक्टर इतनी खतरनाक एक्टिंग भी कर सकता है। एक्टिंग की खूब तारीफ की जा रही है ranbir kapoor की। साथ ही में जो है बॉबी देओल की जो एंट्री वाला सीन हम लोगों को देखने के लिए मिला था उसकी भी काफ़ी ज़्यादा तारीफ हो रही है। एंड इस फिल्म में हम लोगों को जो ये एक नेशनल क्रश भी देखने के लिए मिल गई जोया, जिसके बारे में तो आप सब लोगों को पता होगा, बाबी नंबर टू। एक फिल्म में इतना सारा कंटेंट मिल गया, एक फिल्म में हम लोगों को इतनी सारी चीज़ें मिल गई, तो आप लोग इससे ज़्यादा और क्या एक्सपेक्ट करोगे। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर फिल्म की कहानी खत्म नहीं होने वाली। इस फिल्म का दूसरा पार्ट हम लोगों को देखने के लिए मिलेगा एंड एक बार फिर से ranbir kapoor प्लस हम लोगों को ranbir kapoor देखने के लिए मिलेगा। संदीप रेड्डी वांगा ये वो डायरेक्टर है जिन्होंने अपनी फिल्म ANIMAL के बारे में कहा है कि मैं आप लोगों को इसके अगले पार्ट में वो डार्क सीन दिखाऊंगा जो को देखने के बाद आप लोग ताली बजाने के ऊपर मजबूर हो जाओगे। तो तैयार हो जाओ बॉस, हम लोगों ने ANIMAL फिल्म देख ली, लेकिन अब बारी है ANIMAL film पार्ट टू के बारे में। एंड ANIMAL film पार्ट टू हम लोगों को जो है दो हज़ार चौबीस में देखने के लिए मिल जाएगी कंफर्म, जहां पर हम लोगों को ranbir kapoor वर्सेस ranbir kapoor देखने के लिए मिलेगा। बाकी कौन असली ANIMAL है इसका पता हम लोगों को दो हज़ार चौबीस में चल जाएगा जब हम लोगों को ANIMAL पार्ट टू देखने के लिए मिलेगी। तो पहली गुड न्यूज तो यही कि ANIMAL टू भी आप लोगों को दो हज़ार चौबीस में देखने के लिए मिल जाएगी। बात करते हैं दूसरी गुड न्यूज के बारे में जिसका आप लोग काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हो और मैं भी काफी बेसब्री से इंतजार कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को बता सकूँ। मैं भी काफी ज्यादा खुश हूँ इस चीज को बताते हुए। देखो, ANIMAL फिल्म एक ऐसी फिल्म बन चुकी है जिस फिल्म में कोई बड़ा सुपरस्टार नहीं था, लेकिन इसके बावजूद भी इस फिल्म ने अपने कंटेंट के दम पर और ranbir kapoor की एक्टिंग के दम पर और बॉबी देओल के जबरदस्त स्क्रीन प्ले के दम पर इस फिल्म ने पांच दिनों में पाँच सौ करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पार कर लिया है। और ये कारण है कि आजकल हर जगह पर आप लोगों को ANIMAL के चर्चे देखने के लिए मिल जाएंगे। ANIMAL एक ऐसी फिल्म बन चुकी है जिसको हर कोई काफी ज्यादा पसंद कर रहा है। मैं तो यही बोलूंगा कि इधर उधर की बातें छोड़ो और ranbir kapoor को बेस्ट एक्टिंग के लिए बेस्ट ऑस्कर अवार्ड दे दो और बॉबी देओल को भी दे दो यार, क्योंकि बॉबी देओल अगर इस फिल्म में नहीं होते ना तो शायद इस फिल्म का कोई मतलब ही नहीं बनता। बाकी आप लोगों को क्या लगता है कमेंट करके अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करना।
सो दोस्तों, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा और अपनी पर्सनल राय भी हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप हमें FACEBOOK पर, INSTAGRAM पर फॉलो कर सकते हो, TWITTER अकाउंट पर फॉलो कर सकते हो। एंड मिलती हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।